नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर Padtal Duniya Bhar Ki। एक युद्ध कितने देशों को प्रभावित करता है, इसका ताजा नजारा दिखाई दे रहा है इटली-जर्मनी-फ्रांस में। यूक्रेन युद्ध जिस तरह से छिड़ा है और उसने जिस तरह से पूरे Europe सहित दुनिया के अनगिनत देशों में नागरिकों का जीना मुहाल किया है, उसके खिलाफ लोग अब जमीन पर उतरने लगे हैं। इटली में अहम प्रदर्शन हुआ, जहां वहां की जनता ने मांग की कि इटली को नेटो से बाहर आ जाना चाहिए। France में बड़ा प्रोटेस्ट हुआ, बड़ा प्रदर्शन हुआ, वहां के नागरिकों की मांग थी कि वहां पर सत्ता को, नागरिकों को सुविधा देनी चाहिए और इसी तरह से जर्मनी में लोगों का आक्रोश बढ़ रहा है। इसी के साथ हमें दिखाई दे रहा है कि ईरान में ईरानी महिलाओं का जो प्रोटेस्ट चल रहा है, जो विरोध प्रदर्शन चल रहा है हिजाब के मुद्दे पर, वह लगातार बढ़ता जा रहा है, उग्र होता जा रहा है और वहां की सत्ता से जवाब मांग रहा है। लेकिन साथ ही साथ हमें दिखाई देता है कि जो मीडिया है वो ईरान पर तो दिखाई देता है, ईरान पर तो चिंतित है, लेकिन उसे फ़िलिस्तीन नहीं दिखाई देता। फ़िलिस्तीन में जहां इजरायली फोर्सेस, इजरायली ताकतें लगातार बर्बर हमले कर रही हैं, वेस्ट बैंक को पूरा का पूरा तबाह करने की योजना बना रही हैं, नागरिक मारे जा रहे हैं। आखिर यह दोयम दर्जा क्यों, जब कवरेज की बात आती है उस समय? आज Padtal Duniya Bhar Ki में हम चर्चा करेंगे चीन की। चीन में जो 20वीं कांग्रेस हुई है वहां की कम्युनिस्ट पार्टी की, जिसमें से Xi Jinping एक और मजबूत नेता के तौर पे आए हैं, इसका अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति पर क्या असर पड़ेगा, चीन क्या बदलेगा, आइए देखते हैं, चर्चा करते हैं। प्रबीर, आज Padtal Duniya Bhar Ki में हम चर्चा करेंगे चीन के बारे में। चीन में जो 20वीं कांग्रेस हुई है वहां की पार्टी की, उसने एक बार फिर साबित किया है कि Xi Jinping एक अहम महत्वपूर्ण नेता के तौर पर स्थापित हुए हैं और अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति पे इसका क्या असर पड़ेगा, क्योंकि हमने पिछले दिनों देखा कि अमेरिका जिस तरह से एक ध्रुवी दुनिया चाहता था, यूनिपोलर वर्ल्ड चाहता था, उसको चुनौती देते हुए चीन ने बहुत अहम दस्तक दी अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति में। आप कैसे देखते हैं ये 20वीं कांग्रेस Xi Jinping का और ज्यादा मजबूत होके इस सम्मेलन से, इस कॉन्फ्रेंस से बाहर निकलना?
देखिए, चीन की जो टक्कर है वो साफ इस वक्त है अमेरिका से, ख़ास तौर से आर्थिक स्तर पे। इकोनॉमिक वॉर एक हिसाब से अमेरिका डिक्लेयर किया था ट्रंप के ज़माने से ही, और जब तो तथाकथित वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की फ्री ट्रेड की जो राजनीति या कूटनीति या अर्थनीति थी वो धीरे धीरे पीछे चला गया है। इस वक्त जो एक तरफा सैंक्शंस अमेरिका इस वक्त चीन की राष्ट्र पे किया है, वो इलेक्ट्रॉनिक्स लेके ज़्यादातर है, चिप्स के लेके ज़्यादातर है, पर काफ़ी बड़े पैमाने की एक अटैक इसको मानना चाहिए, क्योंकि चिप्स हर जगह आजकल जाती है।
चिप, हाँ, चिप्स को लेकर सबसे
तो इसीलिए ये कहना से चिप वॉर है, वो चिप वॉर कोई प्रोडक्ट नहीं है, वो तो हर, मैंने कहा मशीन हो, गाड़ी हो, टेलीविज़न हो, आपका फ़ोन हो, सब जगह पर वो होता है।
हम्म। जी।
तो इसीलिए एक बेसिक टेक्नोलॉजी पर ये अटैक है और उसको कैसे उससे उभर सकता है चीन, ये बहुत बड़ी चुनौती उसके लिए है, क्योंकि अभी भी मैं विस्तार में बाद में जाऊंगा, अभी भी चिप बनाने की औजारें जो है वो अभी भी ज़्यादातर Europe और अमेरिका के हाथ में है, चाहे उसकी वैज्ञानिक जानकारी, चाहे उसकी पेटेंट्स, चाहे वह मशीन्स, वो तीनों उनके हाथ में है। चिप्स बनना इस वक्त साउथ कोरिया, ताइवान में सबसे ज़्यादा चिप्स बनती है, पर हकीकत है मशीन बना, चिप बनाने वाला वो उनके हाथ में है।
जी।
और इसीलिए एक बहुत बड़ा चुनौती चीन के सामने है, क्योंकि बिना चिप्स की एडवांस्ड टेक्नोलॉजी, चाहे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो, चाहे आपके सेल फोन हो, चाहे कंप्यूटर हो, तो ये सब में एक बहुत बड़ा भूमिका अदा कर सकता है।
जी।
तो एक तो ए, ए, साफ है कि
ये जो आर्थिक युद्ध छेड़ रखा है अमेरिका ने घोषित तौर पे चीन के खिलाफ,
अब वो साफ है कि चीन उसकी चुनौती देने के लिए तैयार है। और ये 20वीं कांग्रेस की जो रास्ता दिखाई पड़ रही ये है कि स्वावलंबन की रास्ता, सेल्फ रिलायंस की रास्ता, कैसे चीन अपने आप को टेक्नोलॉजी के लिए डेवलप कर सकता है, वो चुनौती उसी उसको स्वीकार करना ही पड़ेगा, क्यों नहीं तो मत्था टेकना पड़ेगा, जो वो टेकने के लिए तैयार नहीं है, साफ है। इसके साथ साथ और भी चीज़ें हैं, मिलिट्री की बात जो हो रही है ताइवान को लेके, मैं
हाँ, जो तनाव हाल फिलहाल जो पैदा दोबारा हुआ था।
पैदा हुआ है, मैं समझता हूँ कि वो युद्ध में परिणत होने का चांस इतना नहीं है, क्योंकि चीन के बहुत पास है।
जी।
अगर वो वहाँ युद्ध होता है, ताइवान की जो सबसे बड़ी जो चीज़ है कि उसकी चिप बनाने की जो फैक्ट्रियाँ वगैरह है वो सब ख़त्म हो जाएगी। ये सब दोनों को मालूम है और दोनों की चिप्स की ज़रूरत है, अमेरिका को भी है, चीन की भी है। और चीन के अभी भी शायद सबसे एडवांस चिप्स नहीं मिलेगा, पर और दूसरे तरह के चिप अभी भी ताइवान से मिलेगा लग रहा है। वो एक्सेप्शंस रहेंगे, कितना साल तक कितने महीने तक एक्सेप्शंस रहे, उसका स्वरूप क्या होगा वो बात की बात है, पर अभी लगता है कि वो ख़त्म नहीं होगा। तो ताइवान के लिए तनाव तो रहेगा, इसमें कोई दो राय नहीं, पर इसके लिए युद्ध शायद नहीं होगा।
हम्म।
और चीन की इस वक्त आर्थिक ताकत जो है उस पर सरासर अमेरिका का प्रहार है, क्योंकि अमेरिका अभी भी सामरिक शक्ति, मिलिट्री पावर चीन से ज़्यादा रखता है, क्योंकि देखिए उसकी जहाज चीन की तट के पास आके वहाँ पर पेट्रोल करते हैं ताइवान और चीन के बीच में, तो इसीलिए उसकी सामरिक शक्ति का दूसरे जगहों पे, दूसरे महादेशों पे उसको प्रोजेक्ट करना, वो ताकत अमेरिका के चीन से ज़्यादा है।
जी। जी। हम्म।
पर अगर लड़ाई उसके कोस्ट पे होगा, जाहिर है तो चीन में उसमें बराबरी करना या उसका कम से कम वहाँ से उसको हटा देने की ताकत चीन के पास इस वक्त लग रहा है, वो अमेरिका भी धीरे धीरे मानने लगा है। तो ये टकराव जो है, सामरिक टकराव, मिलिट्री चुनौती जो है, वो मैं प्रमुख नहीं समझता हूँ इस वक्त, कभी भी बदल सकती है, पर इस वक्त मैं नहीं समझता हूँ कि सबसे ज़्यादा खतरा उससे है।
जी।
इकोनॉमिक वार ज़रूर चीन को चीन के ऊपर असर डालेगा, उसके साथ साथ अमेरिका के ऊपर भी असर डालेगा, क्योंकि आज भी सबसे ज़्यादा मैन्युफैक्चर्ड गुड्स की तार अगर आप देखें एक्सपोर्ट कहाँ होता है, अमेरिका में होता है।
वो अमेरिका में होता है, अमेरिका का पूरा का पूरा मार्केट आज की तारीख में समा तमाम हंगामा करने के बावजूद वो चीनी सामान से ही है।
अमेरिका एक मैन्युफैक्चर्ड गुड्स का एक बहुत बड़ा हिस्सा चीन से जाता है, अगर वहाँ नहीं पहुँचता, आपने देखा होगा कब कोविड नाइन्टीन के टाइम पे जब सप्लाई चेन बिगड़ गया था तो अमेरिका के लिए एन नाइन्टी फाइव मास्क भी बनाना मुश्किल पड़ रहा था।
जी। मुश्किल हो गया था। जी।
पावर वो जो पीपीई कहते हैं, प्रोटेक्शन गाउन्स वगैरह सब चीज़ें, उसके लिए मुश्किल पड़ रहा था। आज बल्क ड्रग्स मैन्युफैक्चर चीन में सबसे ज़्यादा होता है, हमारे यहाँ भी बल्क ड्रग्स चीन से आता है, हम फॉर्मुलेशंस यहाँ करते हैं। तो ये सब देखते हुए चीन से अमेरिका की ये एक तरफा हमला अगर होता है, चीन का उसका क्या उसका क्या कहेंगे जवाब होगा, वो देखना पड़ेगा।
क्या जवाब क्या होगा?
जवाब सिर्फ अंदरूनी क्या जवाब होगा और बाहर के जवाब क्या होगा, दोनों देखनी पड़ेगी, सिर्फ एक जवाब को ना देखे। तो अंदरूनी चुनौती जो उनका है कि विज्ञान टेक्नोलॉजी का एक ऑटोनोमस, जिसको हम सेल्फ रिलायंस कहते थे, सेल्फ रिलायंस कैसे उसमें लाया जाए ताकि अमेरिका के ऊपर निर्भरशील न हो और कोई भी चीज़ अमेरिका अगर प्रतिबंध लगाता है तो उसको चीन पैदा कर सके, ये उसकी चुनौती, उसकी चुनौती ये है।
जी। उसको सर्वाइव कर सके चीन। जी। अच्छा, और ये जो कांग्रेस है, क्योंकि कई मायनों में अहम है, 2012 से Xi Jinping इसे लीड कर रहे हैं पार्टी को और देश को, और ये उनका थर्ड टर्म अब है जो उन्होंने चेंजेस किए। जो घरेलू चुनौतियां हैं चीन के समक्ष, उनको किस तरह से इसमें एड्रेस किया गया है, क्योंकि घरेलू संकट के बारे में भी काफी सघन चर्चा इस कांग्रेस में होती दिखाई दी है, खासतौर से अल मतलब वो तीनों जो उसके डायमेंशंस अलग-अलग हो सकते हैं, चाहे वो रियल एस्टेट का डायमेंशन हो, चाहे टेक्नोलॉजी का डायमेंशन हो, या फिर एजुकेशन का जो डायमेंशन है, जिसको लेकर काफ़ी बड़े पैमाने पर चीन की घरेलू नीतियाँ अलग ढंग से विमर्श का मुद्दा बनी हुई हैं।
तो अगर हम टेक्नोलॉजी के आधार पे देखें तो जो पहले उनकी कंपनियाँ साफ लग रहा था, चुनौती दे रहा है दुनिया में, चाहे वो बाइडू है चाहे अलीबाबा हो, हुआवे तो खैर टेक्नोलॉजी कंपनी बहुत बड़े पैमाने पे है, पर इस तरह के जो कंपनियाँ थी वो आपका सोशल मीडिया पे भी इनकी जितने कंपनियाँ थी, तो लग रहा था कि टेक्नोलॉजी की जो कहेंगे लीडिंग कंपनियाँ है वो सब जो है प्राइवेट कंपनीज थी। और ये लग रहा था उनकी नीतियाँ जिस तरह से जा रही थी कि प्राइवेट कैपिटल शायद चीन में उभर के आएगा और वही धीरे धीरे पूरा चीन को
टेक ओवर कर लेगा,
टेक ओवर करेगा और वो एक समाजवादी नीम जो कहा जाता है अभी भी चीन में है वो नहीं रहेगा,
मतलब उसका स्वरूप स्वरूप बदल जाएगा, निजी पूंजी का बोलबाला हो जाएगा।
बोलबाला बढ़ जाएगा। तो वो एक रिवर्सल को देखने को मिल रहा है कि जैकी मा अलीबाबा पर बंदिश लगा दी गई है, बहुत सारे इन चीज़ों पे बंदिश लगा दी गई है, डेटा को एक नेशनल रिसोर्स के नाम पे उनको कहा गया है कि प्राइवेटाइज इस तरह से नहीं हो सकता। और दूसरे जो और जो चीज़ें हैं इकोनॉमी के तौर पे, उसका बैंक्स की प्रभाव बढ़ाई गई है। तो इस तरह से करते जो दिखता है कि वो एक रिवर्सल है कि देश की सॉवरेंटी सरकार के हाथ में रहेगी, उसका बड़े कंपनियों के हाथ पे नहीं जाएगी। सिर्फ इतना ही नहीं, जो चीन की मल्टीनेशनल थे दुनिया में काफ़ी फैले हुए हैं इस वक्त भी, उन पर भी बंदिश लगाई गई है। और इसीलिए चीन की जो एक रिवर्सल है कि एक ज़माने में उनकी कम्युनिस्ट पार्टी के लीडर्स भी कहता good getting rich is good, अच्छा है अमीर होना, उसके खिलाफ आवाज़ उठी है कि ये कंस्पिक्यूअस कंजम्पशन, बहुत अमीरी जो दिखाते हैं ये अच्छा नहीं है समाज के लिए, एक रिवर्सल है। तो इसीलिए बड़े पूंजी, चीनी बड़े पूंजी पर एक कंट्रोल जो है इस वक्त देखने को मिल रहा है। एक हिसाब से ये रिवर्सल है क्योंकि बड़े पूंजी बहुत दिन से चीन की अर्थनीति को आगे ले जाएँगे, आर्थिक व्यवस्था को आगे ले जाएँगे, ये समझ चीन की कम्युनिस्ट पार्टी भी करीब करीब दे रहा था। Commanding heights of the economy नहीं, but leading heights of the economy यहाँ चले जाएँगे, ये बातचीत हो रही थी, उसमें बंदिश लगाई गई है।
हम्म। और जिसकी वजह से अमीर गरीब वाली जो विषमता है वो भी चर्चा में थी।
देखिए, वो पहले से ही काफ़ी कम किया जा रहा था। चीन सबसे जल्दी गरीब को कम से कम एक न्यूनतम स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग पे ले गया है। इतना बड़ा एक दस एक दो डिकेड में इतना बड़ा परिवर्तन और किसी देश में नहीं हुआ। हमारे यहाँ पर उस तरह से कोई परिवर्तन नहीं दिखाई पड़ता। अभी भी गरीबी बहुत बड़े पैमाने पे है, सरकार भी मानती है, अंतर्राष्ट्रीय जो इनके साथ चीज़ें को इकॉनमी लेके डील करते वो भी मानते हैं। चीन में उस तरह से जिसे गरीबी कहेंगे, न्यूनतम गरीबी रेखा को ऊपर बहुत जल्दी ही लोगों को निकाला गया है और उसका एक ट्रांजिशन अभी भी अभी भी देखने को मिल रहा है। तो एक रीडिस्ट्रीब्यूशन तो चीन के अंदर दिखाई पड़ता है। तो सिर्फ इकोनॉमिक आर्थिक बढ़त नहीं, उसके साथ साथ एक कम से कम मिनिमम रीडिस्ट्रीब्यूशन वो चीन के अंदर दिखाई पड़ता है, जिसलिए उनका मार्केट भी बड़ा होता है, अंदरूनी मार्केट भी बढ़ता है। इसीलिए तो वो चीज़ें फिर लग रहा है जी Xi Jinping की नेतृत्व में चीन एक हिसाब से रिवर्सल किया है मार्केट को आगे रखने के जगह पर स्टेट को आगे रखने का, और साफ है कि इसके किए बिना वो अमेरिका के साथ इस तरह से प्रतियोगिता नहीं कर सकता है, ख़ास तौर से अमेरिका का जिस तरह से अटैक उसकी इकोनॉमी पे इस वक्त है, क्योंकि इस पे बड़े पैमाने पे स्टेट इन्वेस्टमेंट दो चीज़ में करनी पड़ेगी, विज्ञान के विकास में, क्योंकि इस वैज्ञानिक नॉलेज के बिना, ज्ञान के बिना आप टेक्नोलॉजी को आगे नहीं बढ़ा पाएंगे, वो एक बॉटलनेक बन जाएगा, और उसके साथ साथ टेक्नोलॉजी में आपको इन्वेस्ट करना पड़ेगा नए चीज़ों के लिए।
जी।
तो अभी चिप बनाने की क्षमता, चिप बनाने की मशीन को बनाना, इन सब में बहुत भारी मुद्रा लगता है, पैसा लगता है, और उसके साथ साथ उसकी ज्ञान बढ़ाने के लिए भी आपको रिसर्च काफ़ी साइंस के अंदर करना पड़ता है। दोनों चीन इस वक्त करने के लिए तैयार है या कर रहा है। उसके लिए एक बहुत बड़ा उसका प्लान भी रहा है कि कैसे हम इसको चिप्स में सेल्फ रिलायंट बन सकते हैं। तो इसीलिए Xi Jinping का एक हिसाब से एक नया दिशा देखने को मिल रहा है। और उसके साथ साथ आप दो चीज़ और की जिक्र की, एक है एक रियल एस्टेट,
रियल एस्टेट वाला वो भी एक बहुत बड़ी चुनौती रही है वहां पर।
चुनौती रही है, अरे क्राइसिस पैदा करने की क्षमता रियल एस्टेट सेक्टर रख, रखता है। आपको याद होगा 2008 में जो रियल एस्टेट सेक्टर से क्राइसिस पैदा किया, बहुत लोगों को घर बेच दिया गया, पर उनको सामर्थ्य, वो सामर्थ्य नहीं थे उसको रिपे करना, चुका पाए।
2008 में हम्म, जी। कि उस उसको आ, उसकी चुका पाएं और आ, हासिल कर पाएं मकान को।
और जब इंटरेस्ट रेट बढ़ जाता है तो उसका आपका क्या कहते हैं, जो रिटर्न करने की जो इंस्टॉलमेंट होती है, ईएमआई है देनी है, वो बढ़ जाती है।
वो ईएमआई है जो हर महीने आपको देनी है। जी।
तो वो चीज़ देखते हुए चीन का रियल एस्टेट सेक्टर के क्राइसिस में था कि जितना कमिट किया था उतना पैसा नहीं था बनाने का, और लोगों के लिए जितना पैसा उन्होंने लगाया है मकान नहीं मिल रहा था। तो वो क्राइसिस स्टेट के इंटरवेंशन से कुछ हद तक उतरी है, पर अभी भी वो क्राइसिस बरकरार है। क्या पूरा अर्थनीति अर्थनीतिक ढांचा को ले डूबेगी जो 2008 में हुआ था, बड़े पैमाने पे हुआ था।
हम्म। हम्म। गहरा संकट, गहरा आक्रोश।
तो वो चीज़ लगता है अवर्ट कर लिया है। लगता है कि क्राइसिस है पर उस तरह की क्राइसिस नहीं है जो 2008 में बहुत सारे देशों में हुआ था। तो ये एक चुनौती उनके लिए था, दो साल से ये चुनौती है। लगता है कि एक क्राइसिस का इंटेंसिटी घटा है, हालांकि क्राइसिस अभी भी है।
हम्म।
तीसरी बात जो शिक्षा वाली आप बात जिक्र कर रहे थे, शिक्षा वाले में देखिए
जो शिक्षा वाली है, हम्म। टाइगर मॉम
वहाँ पर एक है कि बच्चे ए, एक बच्चा पैदा होता है, काफ़ी रहा है अभी भी चीन में बहुत सारे फैमिलीज है, एक ही बच्चा उनके घर पे है।
नीति है, हाँ। हम्म। हम्म।
तो उनके प्रति जितना जोर दिया जाता है पढ़ाई में, तो उसके साथ साथ ट्यूटर्स, इंटरनेट से
मतलब एक ही बच्चा है तो सारी अपेक्षाएं सब वही नंबर वन आए, उसकी जो होड़ है वो बहुत भयानक है वहां।
वो, और इसके साथ साथ खर्चा, तो एजुकेशनल इन्वेस्टमेंट्स करे बच्चे पे तो उसका ट्यूटर रखे, इंटरनेट की ट्यूशन करे, इंटरनेट के टूल्स खरीदे, उसको प्राप्त कराए, ये सब करते हुए एजुकेशन कंपनी जैसे हमारे यहाँ बायजू है, इस तरह के एजुकेशन कंपनीज भी वहाँ काफ़ी बढ़ रही थी, उस पर भी रोक लगाई गई है। गेमिंग पे रोक लगाई गई कि इतने ब...
गेमिंग पर,
हाँ, बच्चों की गेमिंग इस इतना घंटा हो सकता है, इससे ज़्यादा नहीं हो सकता। तो ये इस तरह की बंदिश लगाई गई क्योंकि ये भी देख रहे हैं वहाँ पर कि कुछ बच्चे सिर्फ गेमिंग पे ही रहते, ठीक है ना।
हम्म।
कंप्यूटर तो सबके पास इस वक्त है, वो तो रोक ही नहीं सकते आप। तो कंप्यूटर है, फ़ोन है, तो गेमिंग का जो एक नशा है उससे भी बच्चे प्रभावित हो रहे थे। गेमिंग पर बंदिश लगाई गई है, कहा जाता है कि सामाजिक तौर पे गलत चीज़ है, ऐसा बंदिश नहीं लगाना चाहिए, पर उनका कहना है बच्चों के भविष्य अगर हमें देखना है तो बच्चों का गेमिंग हमें बंद करना पड़ेगा, तो सीमित करना पड़ेगा।
हम्म।
तो इस तरह के चीज़ें जो है, एक गेमिंग और एजुकेशन कंपनियों पे भी बंदिश इस वक्त लगाई गई है स्टेट के।
तो एजुकेशनल कंपनियां, वो जो निजी कंपनियां जो अ, अलग से ट्यूशन और दूसरे स्किल्स का डेवलपमेंट कर रही थी, उन पे कंट्रोल किया गया है।
पूंजीकरण इन कंपनियों की जो हो रही थी उस पर रोक लगाई गई है, क्योंकि इससे लोगों बच्चों को क्या शिक्षा मिलता था या नहीं मिलता हमें नहीं मालूम, पर यह बात ज़रूर है उसके नाम पे खर्चा बहुत होता है मिडिल क्लास का। अभी भी हमारे यहाँ भी पहले ट्यूटर रखा जाता था, आजकल अब देखते हैं आपका एडवर्टाइजमेंट आता है ट्यूटर की ज़रूरत नहीं है, एक एक नहीं दो दो ट्यूटर मिलता है कि बच्चों को, ठीक है ना।
हम्म।
तो ये सब जो तस्वीरें आती है इससे लगता है कि मिडिल क्लास के ऊपर बोझ बढ़ रहा था, इससे फ़ायदा निजी पूंजी वाले कंपनियों को हो रही थी, बच्चों को कितना फ़ायदा हो रहा था ये समझ में नहीं आता।
हम्म।
क्योंकि बच्चों का अगर आप देखें इम्तिहान की स्किल ना बढ़ाएं पर समझ की स्किल बढ़ाएं, तब शायद भविष्य में आपका सृजनशीलता ज़्यादा होता है। पर आप तोता की तरह अगर बच्चों को पढ़ाएंगे, रटा रहेंगे, तो वो स्किल से इम्तिहान पास कर सकते हैं, पर उसे समझ नहीं निकलती, जिस समझ के बिना आप आगे नहीं बढ़ सकते।
रटा रहे हैं। जी, आपको क्या लगता है Xi Jinping जिस तरह से अपना प्रभुत्व, अपना कंट्रोल बढ़ाया है इन्होंने, और 2012 से लेकर अभी तक हैं, तो क्या ये माओ सेतुंग, डियो जोंगपिन से लेकर अब तीसरा नंबर इनका है?
देखिए, प्रभाव को देखें, कंट्रोल की बात ना करें, प्रभाव देखिए तो इस पर कोई दो राय नहीं कि माओ, टेंग शियाओपिंग और Xi Jinping इतिहास पे तीन व्यक्ति माने जाएँगे कि चीन का जिस रास्ता था उस रास्ता में सबसे ज़्यादा उनका असर रहा है। तो माओ सेतुंग तो उसका कोई चीन में इसका कोई तोड़ने की कोई बहस की बात नहीं है, सभी मान के चल चलते
तोड़ नहीं है। हम्म। सर्वमान्य नेता हैं जो इन्होंने चीन को यहाँ तक पहुँचाया।
पहुंचाया।
हम्म।
और ख़ास तौर से उनका क्रांति का जो भूमिका रहा है, चाहे वो साम्राज्यवाद के खिलाफ, जापानी जापानियों के खिलाफ जो भूमिका रहा है, तो इसीलिए उस पर तो कोई मॉडर्न China में वो एक बहुत बड़ा रोल प्ले किया है, उसका कोई तर्क नहीं है चीन में।
हम्म।
डेंग शियाओपिंग पे सवाल प्रश्न चिन्ह भी रहे हैं बहुतों का कि डेंग शियाओपिंग जिस रास्ते से चीन को ले गया, ये ज़रूर है कि उसने अमेरिका के साथ समझौता करके उसको मार्केट दे, कुछ दे के कुछ मार्केट उनको मिला भी, तो ये चीज़ें जो है उसके साथ साथ अंदरूनी जो ए, कुछ लोगों को कहना था पूंजीवादी व्यवस्था की ओर ले जाना दे, दरवाज़ा खोला, ले भी गया कुछ हद तक।
हम्म। खोला। हम्म। हम्म। दरवाजा खोला और फायदा भी रहा एक्सपेंशन,
तो ये दोनों चीज़ रहा है कि इकोनॉमिक क्राइसिस से उभर पाया और ख़ास तौर से जो चीज़ टेंग शियाओपिंग को उस पर श्रेय देनी पड़ेगी कि इकोनॉमी को खोला, पर गोर्बाचोव के तरह उसको कम्युनिस्ट Communist Party को ख़त्म करके वो ऑल्टरनेट कुछ बनाने के चक्कर में सिर्फ सोवियत सोवियत सिस्टम का ख़त्म नहीं किया, सोवियत यूनियन का भी खात्मा कर दिया और 10 साल कम से ओपन लूट का रास्ता उन्होंने बना दिया था, जो येल्सिन के साथ, येल्सिन के नेतृत्व में रूस में दिखाई पड़ा।
ढहा नहीं दिया। हम्म। खत खात्मा हो गया।
तो स्टेट का बरकरार रहना रहना पार्टी का कंट्रोल बरकरार रखना, टेंग शियाओपिंग को इतना तो श्रेय देना पड़ेगा कि चाहे वो आर्थिक चेंज जो भी करे, पर ये नहीं होने दिया।
कंट्रोल बरकरार रखते हुए। हम्म।
और इसीलिए बाद में टेंग शियाओपिंग जैसे लीडर का कम से कम वापस जाना कुछ चीज़ों पे, कुछ चीज़ों से ये बोलना कि ये पूंजीवादी पूंजीवाद थोड़ा ज़्यादा बढ़ गया, उसको कंट्रोल करने की ज़रूरत है, लोगों के हित में हमें काम करना चाहिए, बहुत अमीरी नहीं दिखाना चाहिए।
हम्म। हम्म।
तो गरीब लोगों की अभी भी है चीन में, उनको हमें और भी ऊपर लाने की ज़रूरत है, मिडिल क्लास की सहूलियत होनी चाहिए, ये सब है। और उसके साथ साथ इसको भूल मत जाइएगा, कोविड नाइन्टीन में जिस तरह से मुल्कों में बड़े पैमाने पर मौत हुई है या लोग बहुत बीमार पड़े हैं, उसको चीन की पॉलिसीज़ के बारे में जो भी क्रिटिसिज्म लोग करना चाहे करे, पर क्या इससे मौतें ज़्यादा बेहतर होता? बहुत बड़े पैमाने पर मौतें, उनका कैलकुलेशन ये था कि हमारे इतने हज़ार मरे हैं, जो भी कैलकुलेशन करें।
हम्म। जी।
अगर ये रेस्ट्रिक्शन नहीं होता तो यहाँ पर सिर्फ 10 गुना, 12 गुना, 20 गुना नहीं बढ़ता, और भी बढ़ता, क्योंकि हमारे पास, पास ये आईसीयू इंटेंसिव केयर यूनिट्स उस तरह के नहीं है।
इस तरह का रेस्ट्रिक्शंस नहीं होते तो फिर इंटेंसिव आईसीयूज नहीं थे। और शायद इसीलिए इस कांग्रेस में भी ज़ीरो कोविड पॉलिसी बरकरार रखी है।
कोविड पॉलिसी बरकरार है, क्योंकि नहीं तो हमारे यहाँ हमने देखा ही है, अमेरिका में देखा है अभी भी उसमें जितने मौतें हो रही है संख्या कम नहीं है, काफ़ी संख्या में अभी भी इन देशों में मौत हो रही है, ख़ासतौर से अमेरिका में। तो वो कह रहे हैं कि अमेरिका में इतने सारे इंटेंसिव केयर यूनिट्स के बावजूद भी इतने मौत हुए हैं, अगर हम कोविड पे इस तरह का रिस्ट्रिक्शन नहीं लगाते तो मौतें इतनी होती कि हमारे ऊपर आर्थिक ढांचा भी हमारी उससे बिगड़ जाती। तो ये सिर्फ हेल्थ और सेफ्टी लोगों की एक तो बात है, पर इसका आर्थिक असर भी रहा है, क्योंकि नहीं तो हमारा अर्थनीति भी ढह जाता।
जी।
तो ये जो उनका कहना है कि हमारा हेल्थ सिस्टम इतना मजबूत अभी भी नहीं है। देखिए एक बहुत बड़ी ए, वो बात वो दे वो छिपा नहीं रहे छिपा नहीं रहे हैं कि हमारे पास उस तरह का हेल्थ सिस्टम नहीं है जो अमेरिका में है।
स्वीकारोक्ति है, एक्सेप्ट भी किया, हाँ, एक्सेप्ट किया उन्होंने। हम्म।
इंटेंसिव केयर यूनिट पर हेड जितना है यहाँ हमसे उससे एक उन, उनका दस गुना हमसे ज़्यादा है।
हम्म।
तो अगर हमारे यहाँ पर उस तरह से होता तो दस गुना ज़्यादा अमेरिका से मरते,
नियंत्रण करना भी मुश्किल, आबादी का भी बहुत डिफरेंस है।
तो और उसका आर्थिक चोट भी बहुत बड़ा पहुंचता, इस पे हो सकता है तीन महीना चार महीना होता, पर उसका असर जो है आर्थिक तौर पर बहुत बड़ा पड़ता।
जी।
तो ये एक बहुत बड़ा चुनौती उन्होंने जो फेस किया है, चाहे लोग उस पर सहमत हो ना हो, पर उसका आर्थिक प्रभाव और जान पे लोगों के प्रभाव सिर्फ इतने कितने मौत, तो ये ये भी देखनी पड़ेगी।
हम्म। हम्म, कि अपने नागरिकों को बचाने का काम। जी।
तो एक तरफा जो दृष्टिकोण अपनाते हैं कि ये बहुत गलत कर रहा है, ऐसे नहीं करना चाहिए, चीन की पूरी जो समझ है इसके बारे में वो मेरे ख्याल से हमें भी पढ़ने की ज़रूरत है इस निश, किसी निष्कर्ष किसी निष्कर्ष में पहुंचने के पहले।
पहुंचने से पहले। लेकिन कम से कम एक बात साफ है कि 20वीं कांग्रेस प्रबीर दिखा रही है कि चीन आ, कुछ अपने बेसिक्स के प्रति ज़्यादा कंसर्न हुआ है, वापस जा रहा है, और साथ ही साथ अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति में ऐसा लगता है कि Xi Jinping का की जो भूमिका है वो और बढ़ेगी। हम लगातार इस पर चर्चा करते रहेंगे और नजर बनाए रहेंगे। शुक्रिया। दोस्तों, एक बात बहुत साफ है जो 20वीं कांग्रेस से भी उभर कर आई है, चीन की जो 20वीं कांग्रेस है उससे, कि Xi Jinping एक अहम राजनीतिक नेता के तौर पर चीन के भीतर और दुनिया में अपना स्थान बना रहे हैं। जिस तरह से वह सीधे-सीधे अमरीकी साम्राज्यवाद को चुनौती दे रहे हैं और साथ ही जो घरेलू संकट हैं, जो आलोचनाएं होती रही हैं चीन की, उसे भी एड्रेस कर रहे हैं, उससे ऐसा लगता है कि आने वाले दिन में चीनी अर्थव्यवस्था और ज्यादा मजबूत होगी और शायद अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति में चीन और एक अहम मुकाम हासिल करेगा। शुक्रिया।